हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आज की क्लास में आप लोगों का। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जिसमें हम लोग कवर करेंगे सिर्फ और सिर्फ गेम को, कि कौन सा गेम कहाँ हुआ है, कौन सा देश जीता है और किस खिलाड़ी को कौन सा अवार्ड मिला है। चलिए फिर देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं जो पुरुष हाँकी विश्व कप है 2023 का, वो कहाँ हुआ है। देखिए जो पुरुष हाँकी विश्व कप है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस यह पंद्रहवां संस्करण था, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। मेजबान देश भारत था और भारत के यह उड़ीसा राज्य में हुआ था। उड़ीसा के राउरकेला में और भुवनेश्वर के बिरसा मुंडा स्टेडियम में यह हाँकी विश्व कप हुआ था, जिसमें विजेता जो थी वो जर्मनी थी और जो उप विजेता था वो था बेल्जियम। तो आप लोग याद रखेंगे। वहीं अगर हम लोग महिला हॉकी वर्ल्ड कप की बात करें 2022 का, तो जो इसकी विजेता थी वो नीदरलैंड थी और जो उप विजेता है वो अर्जेंटीना है। तो हम लोग याद रखेंगे जो पुरुष है उसका जो विजेता है जर्मनी है, महिला वाले का विजेता नीदरलैंड है और पुरुष का उप विजेता बेल्जियम है और महिला का उप विजेता अर्जेंटीना है। आगे हम लोग देख लेते हैं। देखिए अगला हमारा है इंडिया ओपन बैडमिंटन 2023। इसको हम लोग योनेक्स के रूप में भी जानते हैं। ये जो बैडमिंटन है इसका नाम योनेक्स भी पूछ सकता है। तो इंडिया ओपन बैडमिंटन को भी हम लोग बोलते हैं योनेक्स। उसमें जो पुरुष एकल का जो खिताब है उसको जीता है कुन कुनलवुत वित्तीय जो कि थाईलैंड के हैं, और महिला में जीती हुई हैं एक से यंग जो कि साउथ कोरिया की हैं। तो आप लोग इसको भी याद रखेंगे। अगला हमारा इंपॉर्टेंट है ऑस्ट्रेलियन ओपन। देखिए 2023 का ऑस्ट्रेलियन ओपन हो चुका है। उसकी जो विजेता है महिला की वो है अरीना सबालेंका जो कि बेलारूस की है, और पुरुष की बात करें तो पुरुष में जीते हैं नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के हैं। जो पुरुष वाला है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बार बार ये यही क्वेश्चन पूछता है कि पुरुष में किसने जीता है, वो भी पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है। तो क्योंकि ये इंपॉर्टेंट ये इसलिए भी है क्योंकि ये इनका बाईसवां ग्रैंड स्लैम था। आगे हम लोग देख लेते हैं। देखिए अगला हमारा है FIFA WORLD CUP. जो FIFA WORLD CUP है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो FIFA WORLD CUP हुआ था, जो फीफा होता है उसका जो फुल फॉर्म है उसका फुल फॉर्म है federation international de football association. उसका जो मेज़बान देश था वो था कतर। इसमें कुल बाईस टीमें भाग ली थी और जो इसका शुभंकर था वो था लाइव। आप लोग याद रखेंगे शुभंकर पूछ रहा है आजकल, तो वो है लाइव। उसका जो आदर्श वाक्य था, आदर्श वाक्य भी पूछ रहा है, तो आप लोग याद रखेंगे कि नाउ इज़ ऑल, अब सब कुछ है। वैसे हम लोग इंग्लिश में ही याद रखेंगे, इंग्लिश का ही हम क्योंकि पूछता है, तो नाउ इज़ ऑल हम लोग याद रखेंगे। जो फुटबॉल का नाम था वो था अल रहला, इसको एडिडास कंपनी बनाई हुई थी। और इस जो वर्ल्ड कप था, ये जो FIFA WORLD CUP था, उसकी जो अनावरण करने वाली जो ट्रॉफी थी उसको अनावरण करने वाली पहली जो ग्लोबल एक्टर थी वो थी दीपिका पादुकोण। जो विजेता था वो था अर्जेंटीना, अर्जेंटीना ने फ्रांस को हराया था। इसके पहले जो 2018 में FIFA WORLD CUP हुआ था उसको फ्रांस ने क्रोएशिया को हराया था, लेकिन इस बार फ्रांस खुद ही हार गया। तो अर्जेंटीना जीती है इस बार और अर्जेंटीना अब तक तीन बार जीत चुकी है। आगे देख लेते हैं हम लोग। देखिए FIFA WORLD CUP में जो गोल्डन बॉल का जो अवार्ड मिला है वो है लियोनेल मेसी को मिला है। ये अर्जेंटीना के कप्तान है। ये दो बार दो गोल्डन बॉल जीतने वाले पहले खिलाड़ी हैं। इन्होंने अब तक दो गोल्डन बॉल जीत चुके हैं। वहीं अगर एम्बापे की बात करें तो जो एम्बापे हैं वो जीते हैं गोल्डन बूट का अवार्ड।
अगला देखिए जो FIFA WORLD CUP दो दो हज़ार छब्बीस वाला है उसका पूछ सकता है कि कौन सी कंट्रीज़ होस्ट करेंगे, तो उसमें तीन कंट्री हैं, कनाडा, मैक्सिको और अमेरिका। 2026 का जो FIFA WORLD CUP है उसको होस्ट करने वाले हैं। आगे देख लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉमनवेल्थ गेम। जो कॉमनवेल्थ गेम है वो इस बार बाईसवां संस्करण था। इस ये तो याद करने में काफ़ी अच्छा है क्योंकि 2022 में बाईसवां संस्करण था। आयोजन इसका हुआ था बर्मिंघम इंग्लैंड में, और जो इसका आदर्श वाक्य था वो था ग्रे गेम फॉर ऑल। शुभंकर इसका याद रखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है, शुभंकर उसका है पेरी द बुल। आगे देख लेते हैं, देखिए जो आपका कॉमनवेल्थ गेम है उसका जो उद्घाटन समारोह हुआ था तो भारत के ध्वजवाहक जो थे वो फीमेल में थी पीवी सिंधु और मेल में थे मनप्रीत सिंह। तो आगे देख लेते हैं जो समापन समारोह है उसमें ध्वजवाहक जो थे वो निखत जरीन थी और शरद कमल जो थे वो पुरुष में थे। शरद कमल एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने तीन मेडल जीता था कॉमनवेल्थ गेम में। और जो कॉमनवेल्थ गेम में जो विजेता टीम थी वही थी ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया के कुल एक सौ अठहत्तर पदक थे और जो भारत हमारा है प्यारा भारत, उसका जो स्थान था वो था चौथा, क्योंकि उसने इकसठ पदक जीता हुआ था, जिसमें आपका गोल्ड जो है वो बाईस थे और सिल्वर आपके सिक्सटी थे और ट्वेंटी थ्री आपके ब्रॉन्ज थे। जो पहला गोल्ड मेडल जीती थी वो थी मीराबाई चानू और जो पहला सिल्वर है वो सा, संकेत सागर ने जीत सरगर ने जीता था। तो ये था आज का वीडियो। आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा और आपका काफ़ी हेल्प करेगा ये वीडियो। अगर इसमें से क्वेश्चन आते हैं तो मुझे भी काफ़ी खुशी होगी। चलिए फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।